दोस्तो कहानी का नाम है नई बहू और परफेक्ट बनने की चाह काजल जल्दी उठो ना यार और कितना सोना है तुम्हें देखो मुझे ओफिस जाने के लिए देर हो जाएगी रोहित ने काजल को जगजोरते हुए कहा सुबा के साथ बजने वाले थे और काजल अभी तक गहरी मीन में खोई हुई मीठे मीठे सपने देख रही थी रोहित के द्वारा जगजोरे जाने पर उसके सपनों पर आचानक से ब्रेक लगा और वा आखे मलते हुए उठ बैठी आख खुलते ही उसने देखा घड़ी में साथ बज रहे थे वा हरवड़ा कर जट से बिस्तर से नीचे उतरी और मन ही मन बढ़ बढ़ाने लगी हे भगवान आज इतनी देर तक सोई रह गई में अब समय से इनके लिए नास्ता कैसे बनाऊंगी काजल और रोहित की नहीं नहीं साधी हुए थी संसुराल में सबका दिल जीतने और परफेक्ट बनने की चाह में काजल हर काम खुद से आगे बढ़कर करने की कोशिस करती थी और अपनी सास निर्मला जी को भी कोई काम नहीं करने देती थी उसे लगता था कि वह सब कुछ खुद करके एक परफेक्ट बहु बन जाएगी उसकी सास निर्मला जी भी उसे बहुत समझाती थी कि थोड़ा बहुत काम मुझे भी करने दिया कर लेकिन वह तो उनके बात सुनती ही नहीं थी उस पर तो परफेक्ट बनने का भूत सवार था इस चक्कर में वह पिछली रात को देर रात तक रसोई का सारा काम निप्टा कर सोई थी इस वज़ा से सुपह उसकी नीन जल्दी नहीं खुली अब वह खुन को कोस्ते हुए रसोई में फटा-फट नास्ते की तयारी कर रही थी उसने सोचा फटा-फट भिंडी फ्राई कर लेती हूँ और भिंडी फ्राई करके पराठे बना देती हूँ उसने फटा-फट भिंडी काटकर कड़ाई में चौंक लगा दिया उसे पता था कि भींडी को धीमी याग पर पकाने से वो आच्छी तरह से फ्राई होता है लेकिन उसने सोचा कि भींडी में जरा सा पानी डाल देती हूँ तो भींडी जल्दी गल जाएगी यह सोच कर उसने कड़ाई में पानी मिला दिया और कड़ाई को धक कर रख दिया तब तक वो पराठे सेखने लगी थोडी देर बाद उसने धकन हटा कर देखा तो भींडी की हालत देख कर वो परिसान हो गए भींडी की तो रंगत ही उड़ गई थी और वो लिसली सी भी हो गई थी जरा सा चलाने पर वो भिंडी तूट कर विखर गई और उसके बीज पूरे कड़ाई में भर गए उसने घड़ी की तरफ देखा साड़े साथ बजने वाले थे उसने अपना सिर पीट लिया और उसका मन रुआसा हो गया तभी रोहित दर्षव सुई में आया और उसने नास्ता मांगा काजल ने तो मूह ही लटका लिया रोहित ने प्यार से उसका चेहरा उठा कर उससे पूछा क्या हुआ मूह क्यों लटका रखा है काजल ने सिर जुका हुए कड़ाई से धकन हटा कर रोहित को दिखाया उसे देखकर रोहित हसने लगा और बोला ये क्या हो गया काजल की आखों में आसु आ गया वो रोते हुए बोलने लगी मैं फेल हो गई देखो मुस्से एक भी काम ठीक से न नहीं होता सबसे कुछ न कुछ गलती होती रहती है मैं भी ऑफिस में काम करता हूँ तो मुझसे भी गलती हो जाती है इंसान अपनी गलतियों से ही तो सीखता है तब तक काजल की सास निर्मला जी भी रसोई में आ गई वो अभी भिंडी की हालत देखकर अपने आचल से मु फेरते हुए बोली देख वेटा यह जो परफेक्ट बनने का भूत है न वह मुझे पर भी सवार हुआ था मैं भी शुरुवात में आईसी ही थी मुझे लगता था कि ससुराल में हर काम खुद से और परफेक्ट करूंगी तो सब की चहती बन जाऊंगी लेकिन मुझसे भी जाएं दिन कोई न कोई गलती होती रहती थी और मेरा आत्मविश्वास टूट जाता था फिर धीरे-धीरे अभ्यास से सब कुछ सही होने लगा तम मैंने जाना कि कोई भी इंसान सुरुवात से परफेक्ट नहीं हो सकता है हम कोई भी काम सीखते सीखते ही सीखते हैं और परफेक्ट बनने का इतना दबाव लेंगे न तो जीना मुस्किल हो जाएगा काजल सी सकते हुए बोली लेकिन मम्मी जी अभी तो समय भी नहीं है मैं इनको टिफिन कैसे दूगी रोहित ने जट से कहा तो क्या हुआ आज मैं एक गंटा लेट आफिस चला जाऊंगा मुझे भी कभी आफिस पहुँचने में देर हो सकती है क्योंकि मैं भी परफेक्ट नहीं हूँ रोहित की बात पर रोहित और उसकी माद खिल खिला कर हस पड़े और काजल के चेहरे पर भी मुझका अनफैल गई आज काजल समझ गई थी कि कोई भी परफेक्ट नहीं होता और परफेक्ट बनने की चाह में तनाव लेकर हमें खुद के मानसिक और सारीडिक नजर अंदाज नहीं करना चाहिए तो दोस्तों उम्मिद है आपको मेरी यह कहानी पसंद आई होगी और भी नई कहानियों के लिए इस चैनल को तुरंट सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे मेरी हर नई कहानी आप तक बिना किसी बटके तुरंट पहुंच सके धन्यवाद